Hello everyone, first of all welcome to YouTube channel. In this video we will start the physical chemistry chapter quantum mechanics. First हमने इनऑर्गेनिक का स्टार्ट किया था reaction mechanism in transition metal complex, उसको भी हम कंटिन्यू करेंगे। उस साथ में ही हम फिजिकल का स्टार्ट कर रहे हैं। ये आपका msc chemistry जो फर्स्ट ईयर है, फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस हम डिस्कशन कर रहे हैं। तो आपका चैप्टर है एक quntum mechanics, मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ के सिलेबस में मिलेगा। haryana की जितनी भी स्टेट यूनिवर्सिटी सब में आपका quntum mechanics फर्स्ट सेमेस्टर में गिवन है, ठीक है। जिनके सेकंड सेमेस्टर में है या किसी यूनिवर्सिटीज़ जो अदर स्टेट्स के उनके थर्ड में भी हो सकता है, वो आप आपके अकॉर्डिंग देख लेना कि कौन सी सेमेस्टर में है आपकी। तो quntum mechanics को हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं, जो भी हमने सिलेबस कंप्लीट डिस्कस करेंगे डिटेल से। नेट में भी काफ़ी वेटेज रहती है आपकी quntum mechanics की, तो उसको भी हम देखने वाले हैं कि कौन से टॉपिक हैं, और नेट के जो क्वेश्चन है लास्ट में उनको भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और जल्दी ही हम हमारे वाइट बोर्ड के ऊपर वीडियोस लेके आएंगे, ताकि उसके जैसे ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक, तो उसके ऊपर आपको बेटर समझ आएगा। तो हम बोर्ड्स पे ही सारी वीडियोस अपलोड करेंगे आगे से। जब तक हमारा बोर्ड नहीं आता तब तक हम पेन नोटबुक से जैसे हम करते आ रहे हैं वीडियोस वैसे अपलोड करने की ट्राई करेंगे। और कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि msc first year की कंटिन्यू की जाए, हाँ उसको भी हम जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक और फिजिकल की। और ट्वेल्थ के लिए भी कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे, जैसे आपका सीबीएसई जो है बोर्ड है कंप्लीट सिलेबस की, तो उसकी भी हम ट्राई करेंगे कि वन वीडियोस अपलोड हो। और फिर आप अपनी खुद भी तैयारी कीजिए, जो भी बुक्स हैं आपके, जो भी टीचर्स जिसमें स्कूल कॉलेज में पढ़ते हो, तो वहाँ पे आप अच्छे से क्लास अटेंड कीजिए ताकि आपको अच्छा समझ आए, ठीक है। जो टॉपिक समझ नहीं आता वो आप यूट्यूब की हेल्प ले सकते हो, काफ़ी चैनल्स हैं अच्छे, आप उन पे चेक कर सकते हो या गूगल से भी ले सकते हो। तो फर्स्ट हम जैसे स्टार्ट कर रहे हैं quntum mechanics, तो फर्स्ट आपको पता होना चाहिए कि quntum mechanics कैसे स्टार्ट हुई है, क्या एक्चुअल में quntum mechanics हम जिसके किसके बारे में बताएगी। जैसे आप कोई भी चैप्टर पढ़ते हो, किसी भी चीज़ का हो, चाहे वो फिजिक्स पढ़ रहे हो आप chemistry पढ़ रहे हो, तो चैप्टर्स का मेन पता होना चाहिए कि क्या है वो चैप्टर, हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्या उसके पीछे रीज़न है, ठीक है। तो वैसे ही हम जैसे आपने टू पढ़े होंगे बीएससी में भी, जैसे आप msc का है तो आपने बीएससी में भी quntum mechanics देखा होगा, तो उसमें हम देखते हैं कि क्लासिकल मैकेनिक्स की कुछ फेलियर्स थी, वो फेल हो गई थी क्लासिकल मैकेनिक्स कुछ कंसेप्ट्स को एक्सप्लेन करने में, देन आपकी आई थी quntum mechanics, ठीक है। तो वैसे quntum mechanics किसके बारे में बता, जैसे आपको पता है कि जैसे दो टाइप के पार्टिकल्स होते हैं, एक होता है आपका माइक्रोस्कोपिक, एक होता है आपका मैक्रो। आपको पता है माइक्रो मीन्स स्मॉल होती हैं, छोटे जो पार्टिकल्स, मैक्रो मीन्स होती हैं लार्ज पार्टिकल्स, ठीक है। ये बिल्कुल स्मॉल्स होती हैं।
तो जो आपकी क्लासिकल मैकेनिक्स थी ना, जैसे पहले आपकी आती है क्लासिकल मैकेनिक्स, आपने फिजिक्स में भी पढ़ी होगी बीएससी में, और आपका क्वांटम भी बीएससी में आया था थोड़ा पार्ट, वो भी हमने जो बीएससी की वीडियोस है उसमें भी हमने क्वांटम को कंप्लीट किया हुआ है। अगर आप उसको देखना चाहते हो तो वो भी आप चेक कर सकते हो। तो इसमें हम क्या देखने वाले हैं, जो आपका quntum mechanics है ना वो डील करवाएगी जो भी आपका मैटर है या लाइक इसमें हम स्टडी किसकी करेंगे, मैक्रो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स की, ठीक है। क्लासिकल क्या होती थी, मैक्रोस्कोपिक की ही स्टडी करती थी, ये एक्सप्लेन करती थी क्लासिकल ओनली लार्ज पार्टिकल्स को, जो लार्ज पार्टिकल उन्हीं को। ये फेल हो गई थी क्लासिकल अपनी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स की जो भी प्रॉपर्टीज़ है, उनका बिहेवियर है, वो एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। सेकंड, इसके थ्री टू फोर फेलियर्स हैं, वो हमने बीएससी वाले वीडियोस में भी आपको बताया हुआ है। एक फेलियर तो आपसे कोई भी पूछ सकता है, टू मार्क्स की क्वेश्चन भी आ जाता है आपका, जो भी आपके university exams होते हैं उनमें। जैसे क्लासिकल मैकेनिक्स की फेलियर पूछ लिया तो फर्स्ट फेलियर आप बताओगे कि क्लासिकल मैकेनिक्स ओनली एक्सप्लेन करती है लार्ज पार्टिकल, लार्ज मीन्स है macroscopic, it does not explain the microscopic particle. इनको एक्सप्लेन करने के लिए क्वांटम आई थी, उसमें हम आगे डिस्कस करेंगे डिटेल से कि क्या क्या पॉइंट्स हैं। और इसका सेकेंड फेलियर था ये कि जो मोमेंटम आपने सुना होगा हेजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल्स, उसमें हमने देखते हैं कि डेल एक्स होता है आपका पोजीशन और momentum greater than equal to h upon two pi. तो इसमें क्या हुआ था कि क्लासिकल ने कि हम परफेक्टली डिफाइन कर सकते हैं मोमेंटम को और पोजीशन को एक साथ, ये क्लासिकल ने बोला था, बट एक्चुअलिटी में हेजनबर्ग आया, उसने एक्सप्लेन किया कि हम पोजीशन और मोमेंटम को एक साथ हम मेजर नहीं कर सकते। हम देखते हैं ना कि दोनों में सर्टेन नहीं हो सकते, अगर इसमें अनसर्टेनिटी होगी पोजीशन में तो एक चीज़ में ऐसे नहीं है कि दोनों को हम साइमल्टेनियसली अगर नहीं कर सकते, एक में अनसर्टेनिटी मिलेगी। हेजनबर्ग आपको पता है क्या होता है, तो मोमेंटम और पोजीशन को हम परफेक्टली एक साथ साइमल्टेनियसली डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। और जो क्वांटाइजेशन होता है एनर्जी का, जो क्वांटाइजेशन, उसको भी क्लासिकल एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी कि एनर्जी क्यों क्वांटाइज होती है, ये रीज़न भी नहीं कर। और ये जो वेव नंबर है आपका, और लाइट कैसे एब्जॉर्ब होती है, जो आपका डिसकंटिन्यूज, ये डिफरेंट टाइप के फिनोमिनाज हैं, वो भी सारे एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी क्लासिकल। वैसे हमें पढ़ना क्वांटम है, बट हम पढ़ रहे हैं ये जो इसके फेलियर है वो सभी थिंग्स को एक्सप्लेन किया था आपका क्वांटम ने। तो ये इसके फेलियर है, इसके लिए बाद में आई थी आपकी क्वांटम, ठीक है। इसके कुछ postulate हैं आपके यूनिवर्सिटीज एग्जाम्स में, आप देखोगे अपने लास्ट जो क्वेश्चन पेपर है तो उसमें आपसे postulate भी पूछ सकते हैं। इसके postulate होते हैं four to five quantum mechanics की क्या क्या होते हैं। एक तो सिंपल कोई भी सिस्टम है, मान लो आपका ये सिस्टम है, सिंपल थिंग्स है, उसको आपको डिस्क्राइब करना है तो सारी थिंग्स बतानी पड़ेंगी उसकी पोजीशंस के ऊपर, एट ए टाइम टी के ऊपर भी क्या है। तो जैसे आपका इलेक्ट्रॉन होता है, उसकी आपको सारी थिंग बताने की, पोजीशन बताना है, टाइम बताना है, तो उसके लिए हम एक वेव फंक्शन डिफाइन करते हैं, ठीक है। साई से डिनोट करते हैं इसको, हम क्या बोलते हैं, वेव फंक्शन, ठीक है। जो वेव फंक्शन क्या होता है, probability of finding the electron at any position के ऊपर या टाइम टी के ऊपर। बाद में हम इस पर प्रोबेबिलिटी डेंसिटी आती है उसको भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला postulate होता है कि किसी भी सिस्टम की स्टेट को अगर आपको डिफाइन करना है तो उसको हमें डिस्क्राइब करने के एक वेव फंक्शन डिफाइन करना पड़ता है साई, जो फंक्शन होता है x means position, t means time का, एक्स और टी का टाइम फंक्शन होता है। और इसका अगर हम डेरिवेटिव लें, जैसे आपने मैथ्स में भी पढ़ा होगा कि फर्स्ट डेरिवेटिव लेते हैं, वो आपका कंटिन्यूज होना चाहिए, हम आगे एक्सप्लेन भी करेंगे। कंटिन्यूज होना चाहिए आपका, फाइनाइट और सिंगल वैल्यू, ये थ्री कंडीशंस फॉलो होना चाहिए। जो वेव फंक्शन है कंटिन्यूज, कंटिन्यूज के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो, जो हम आगे बताएंगे आपको कैसे आते हैं, फाइनाइट और एक सिंगल वैल्यूड होना चाहिए, ठीक है। और इसमें टू कंडीशंस भी आती हैं आपकी, एक होती है नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए वेव फंक्शन और एक होता है आपका ऑर्थोगोनल प्रॉपर्टी। नॉर्मलाइज में क्या होता है कि जो साई स्टार और साई होता है ना, वो वन, साई स्टार होता है उसका कंजुगेट, ठीक है, और साई जो सिंपल आपका वेव फंक्शन है, इसका वेव फंक्शन पोजीशन और ये भी साथ में लिख सकते हो। नॉर्मलाइजेशन कंडीशंस में इनका integral psi star into psi one होता है, बट ऑर्थोगोनल में ये जीरो होता है, ठीक है। और बाद में हम इसके लिए एक वेव फंक्शन भी, जो हम आइगन फंक्शन, आइगन वैल्यूज, उसको भी हम डिफाइन करने वाले हैं। तो सबसे पहले कंडीशंस तो आपको ये पता होना चाहिए कि साई कैसा होना चाहिए, सिंगल वैल्यू होना चाहिए आपका, कंटिन्यूज होना चाहिए और जीरो एट इन्फिनिटी। इन पॉइंट्स को हम डिटेल से एक्सप्लेन करने वाले हैं क्या है। साई सिंपल वेव फंक्शन होता है और जो साई स्क्वायर होता है ना, वो आपका प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को बताता है, ठीक है। तो हम जैसे इसमें आपसे डिफरेंट क्वेश्चन आ सकते हैं कि नॉर्मल एक्सेप्टेबल वेव फंक्शन कौन सा होगा, आपने नेट में भी देखा होगा, जैम में भी आ जाता है आपका क्वेश्चन। बाद में हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं आइगन ऑपरेटर है, आइगन वैल्यू है, आइगन वैल्यू इक्वेशंस है, हैमिल्टोनियन है, और जो फोर टू फाइव हम प्रॉपर्टीज़ उसमें हम अलग postulate जैसे डिफाइन कर रहे हैं, तो उसमें हमको ये भी बताना जैसे पोजीशन आ जाए आपका, काइनेटिक इनकी वैल्यूज़ क्या होंगी, ठीक है। तो जैसे मोमेंटम है उसको हम पी एक्स से डिफाइन करते हैं, काइनेटिक एनर्जी को के एक्स, तो पी एक्स की वैल्यू होती है minus I H cut curl Y की। फाइव वैल्यूज़ है उनको भी आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे आप ऑपरेटर सोल्व करोगे तो वैल्यू डायरेक्ट आपको काम आने वाली है। तो ये पी एक्स की वैल्यू होती है। जो काइनेटिक एनर्जी होती है ना के एक्स, वो होती है minus h cut square by two m del square by del x. और यहाँ से भी आप कैलकुलेट कर सकते हो क्योंकि आपको पता है सिंपल काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, half of M V square. इसको आप मास से डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, half of m square v square by m. अब आपको पता है कि पी क्या होता है, मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी, तो इसकी जगह हम पी पुट करेंगे तो p square by two m, तो ये पी की वैल्यू ही पुट कर रखी है, बाई टू एम कर रखा है। तो इसको आपको कहा, कई स्टूडेंट्स को ये समझ नहीं आता ये वैल्यू कहाँ से आई, तो इससे आप निकाल सकते हो, हमने ये आपको बता दिया। तो p square by two m करोगे, ये वैल्यू इसका स्क्वायर करोगे तो आपको पता है आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन।
वैल्यू तो इसकी वैल्यू होती है काइनेटिक एनर्जी की, H cat square by two M del square by del x square. Kinetic के पता होना चाहिए मोमेंटम की। पोटेंशियल तो सिंपल फंक्शन होता है पोजीशंस का, तो उसको हम डायरेक्ट एक्स से ही मल्टीप्लाई करते हैं। और जो टोटल एनर्जी की हम बात करें तो वो आपको काइनेटिक प्लस में पोटेंशियल होने वाले, तो काइनेटिक आपको पता चल गया, पोटेंशियल सिंपल वी एक्स होता है। उसके बाद आपको एक और आते हैं एंगुलर मोमेंटम, वो होता है आपका एल एक्स, एल वाई और एल जेड। अब इनको निकालने का भी हमारे पास एक शॉर्ट वे है, वो भी हम बताने वाले हैं। जैसे आपका ऐसे समझो एक्स है, ये एक्स है, फिर आपका वाई है, फिर आपका जेड है। तो एक्स के लिए निकालना है तो नेक्स्ट एक्स से नेक्स्ट कौन सा है, वाई और जेड। तो वाई सिंपल लिखो, इसके साथ पी लिखो, तो ये हो जाएगा वाई पी जेड माइनस, अब नेक्स्ट कौन आ जाएगा, जेड इंटू पी वाई। अब वाई का लेना है तो वाई को छोड़कर दो और कौन बच गए, एक्स और जेड। तो वाई के बाद कौन सा है, जेड। तो पहले आप जेड लिखो, देन आप लिखो पी एक्स माइनस में एक्स इंटू पी जेड। वैसे ही जेड का लिखना है तो आपको करोगे एक्स पी वाई माइनस में वाई पी एक्स। ये एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर्स होते हैं, ठीक है। ये तो ऑब्जर्वेबल में अगर आप ऑपरेटर जो फंक्शंस में तो वहाँ पे आई अटैच करके टर्म से इनको लिख सकते हो। जैसे आप एल एक्स का ही लिखना है तो आप कैसे लिखोगे, minus iota H cat Y P Z को आप लिखोगे curl by curl Z minus Z into curl into curl Y. तो आप इसकी टर्म्स में भी इन सबको लिख सकते हो, ठीक है। और कोई भी आप मेजरमेंट करते हो, ये तो टू पोस्टुलेट होते हैं। फर्स्ट जो हमें वेव फंक्शन डिफाइन, सेकंड हर एक ऑब्जर्वेबल है ना क्लासिकल में, उसके कोरस्पॉन्ड्स में एक ऑपरेटर होता है क्वांटम में। जैसे ये क्लासिकल्स के थे, ये जो हमने आपको बताया ये ऑपरेटर है क्वांटम में, ये सेकंड postulate होता है इसका। थर्ड बताया कि कोई भी आप मेजरमेंट करते हो किसी भी ऑब्जर्वेबल की, जो किसी ऑपरेटर से, ऑपरेटर के में से कैप लगाते हैं, एसोसिएट होता है, तो उसके लिए इक्वेशंस होती है, जैसे आपका ए साई इक्वल टू, मतलब ए कोई ऑपरेटर है, ऑपरेट हो रहा है किसी वेव फंक्शन पे, तो वो इक्वल टू होगा same wave function into eigen value. A आपका आइगन वैल्यू होती है, उसको भी हम बताएंगे। जैसे आपका डिफरेंट फंक्शन देखिए, ये पूछ सकते हैं कि ये इसकी आइगन वैल्यू है नहीं, ठीक है, तो वो भी हम कैलकुलेट करेंगे। इस वीडियोस में हमने ओनली थ्री postulate डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट वीडियोस में हम अलग जो आपके फोर फाइव postulate हैं उनको डिस्कस करेंगे, और आइगन फंक्शन, आइगन वैल्यू है वो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे किसी फंक्शन के लिए, ठीक है, तो उनको भी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। और नेक्स्ट जो वीडियोस होंगी, जब तक हमारा बोर्ड्स नहीं आता, वैसे हम नोटबुक पे कर रहे हैं, बाद में हम बोर्ड के ऊपर करेंगे ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए, ठीक है। हम इसमें भी ट्राई कर रहे हैं कि आपको अच्छा समझ आए। कुछ आपको किसी में भी ऐसा लगता है कि किसी भी पॉइंट पर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप कमेंट कर सकते हो, I will try to solve your query, ठीक है। Thanks for watching my channel, stay happy and healthy, and do like, share and subscribe the channel.